हेलो मेरा नाम दलबीर है और मेरे इस यूटूब चैनल में आपका स्वागत है मेरे इस यूटूब चैनल का नाम इंडियन टेक्निकल फार्मिंग है आज मैं आपको सर्षोगी पॉइनर 45-46 वरायटी के बारे में बताऊंगा मैंने यह वरायटी एक नॉबंबर को लगाई थी चलो चलिए सटार्ट करते हैं जहाँ पॉइनर गी 45-46 वरायटी है जो कि मैंने एक नॉबंबर को लगाई थी मार्केट में सर्षों की बहुत सी वरायटियां उपलब्द है जैसे पॉइनर 45-46, पॉइनर 45-42, पॉइनर 45-42, और 30 और भी बहुत वरायटियां उपलब्द है लेकिन यह वरायटी पॉइनर 45-46 है जो कि आप देख सकते हो सबसे पहले हम इसमें एक खेट का सुनाव करते हैं उसके बाद हम उस खेट की मिट्टी की जांच करवाते हैं जिसे हम स्वाइल हैल्थ कार्ड या मर्द्य स्वास्त्य कार्ड भी कहते हैं जिससे हमें यहापता चल जाता है कि मिट्टी में किन किन पोशक तत्तों की कमी हैं उसी के अनुरूप हम खादगा परियोग कर सकते हैं अगर हम गौबर की खादगा इस्तेमाल करते हैं तो एक अंकड के लिए 6-8 रोली परियापता रहता है अगर हम रसाइनिक खादगा इस्तेमाल करते हैं तो सर्शों के खेट के लिए 50 किलो डीपी और 10 किलो सुपर 20 किलो परियापता रहता है आप खाद का चुनाव अपनी मिट्टी की जांस की उनुसान भी कर सकते हैं उसके बाद मैंने खेट की सिचाई कर दी थी जमेन के बत्तर आते ही उसे ट्रेक्टर की साइटा से जुदाई कर उसको कल्टिवेटर साइटा से समतर कर दिया उसके बाद बीज का चैन मैंने यहां पॉइनर की 45 और 46 व्रैट्टे का बीज का चुनाव किया था बीज का उपचार अगर आप पॉइनर 45-26 व्रैट्टे को उपचार करते हो तो बैतर रहता है मैंने इस पॉइनर 45-26 व्रैट्टे को राईजोबियम कल्चर से उपचार किया था इसके उपचार करने से बीज का उप्रूर्ण है वो 100% लगबग हो जाता है आप बीज बाग खाद की बुआई एक साथ कर सकते हो पॉइनर 45-26 का बीज एक अंकट के लिए एक किलो प्रियापत रहता है इसमें बीज की बुआई खाद की बुआई दोनों मशीन के साथा से एक साथ कर सकते है बीज जाई के बाद आप इसमें पैंडा मेलित्यान यहनि पेली दुआई का पिडियो कर सकते हैं जो की करपत्वार की रोक थाम के लिए क्या जाता है 30-45 दिन बाद आपको पहली सिचाई कर देनी है सिचाई के समय मैंने इसमें 50 किलो यूरिया पर अंकट डाला था उसकी दूसरी सिचाई के भी मैंने इसकी एक महिने के बाद फिर कर दी थी उसमें 50 किलो यूरिया फिर डाला था इस वराइटे में किस भी परकार का कोई सपरेनी की या गया है पॉइनेर 45-46 वराइटी की कुछ विशेशताई हैं जैसे पॉइनेर 45-46 वराइटी का जो पॉद्दा होता है उसके लंबाई अन्य वराइटियों की मुकाबले कम होती है लेकिन दूसरा इसका फाइदा यह है कि इसमें पुटाव सुरू से हो जाता है और अंतक सकता है जिसका पैदावार पर पूरा असर पड़ता है जिससे पैदावार जादा होती है क्योंकि इसमें सुरू से ही पुटाव हो जाता है जिससे फलिया जादा बनती है और जिसमें पैदावार में वर्द्य होती है पॉयनियर पंतारिश चारिश की यह सबसे बड़ी खाषित है इसका गिसानों को पूरा लाब मिलता है अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो आप इस वीडियो को लाइप सब्सक्राइब कमेट जरूर कर देना धन्यवाद